नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr. Rajendra Jain, भूवैज्ञानिक वास्तुविद। दोस्तों, दुनिया में ऐसा कौन है जो धन कमा करके धन की बरकत और बचत नहीं चाहता है? हर व्यक्ति चाहता है कि मेरा धन अनेक पीढ़ियों तक आगे चले, लेकिन इसके लिए सबसे महत्वपूर्ण बिंदु यह है कि हमें यह देखना होगा कि आपके खजाने का स्थान कहां पर आपके भूखंड में, भवन में होना चाहिए। तो आइए हम समझते हैं सबसे पहले वो कौन सी दिशाएं हैं, कौन सी विदिशाएं हैं जहां पर आपकी Tijori रखी जा सकती है। तो उसमें तीन दिशाएं, विदिशाएं प्रमुख हैं। सबसे पहले पश्चिम दिशा जो होती है, जहां पर वरुण का स्थान होता है और वरुण ही बारिश करते, बारिश कराने वाले देवता हैं। जहां पर निश्चित रूप से यहां पर जिस तरह से पानी की बारिश होती है, इसी तरह से वहां पर नोटों की बारिश होकर के और नोटों की बरकत भी होती है। तो आपको वरुण के स्थान पर यानी पश्चिम दिशा में रखना है। दूसरा स्थान होगा आपका कि पश्चिम, दक्षिण पश्चिम, यानी कि यह नैऋत्य कोण और पश्चिम के बीच में होगा, यहां पर भी आप Tijori स्थापित कर सकते हैं। तीसरा लोकेशन जो सर्वश्रेष्ठ है वह है आपका उत्तर दिशा। उत्तर दिशा कुबेर की दिशा होती है। लेकिन इन तीनों स्थानों पर जब आप Tijori स्थापित करेंगे तो इस बात का ध्यान रखें कि Tijori का मुख खुलते वक्त कुबेर की दिशा में ही, उत्तर दिशा में होना चाहिए। अब आपको यदि ये तीनों ही दिशाएं स्थान आपके घर में उपयुक्त ना हो, ना मिल सके, तो सेकंड ऑप्शन हमारे आचार्यों ने कहा है कि नैऋत्य कोण पर या दक्षिण दिशा में भी लोहे की तिजोरियों को स्थापित किया जा सकता है, लेकिन उनके खुलने का स्थान मुख हमेशा उत्तर की दिशा में, कुबेर की दिशा में मुख करके ही Tijori को स्थापित करना चाहिए। अब हम चलते हैं, जानते हैं कि इनका इंटीरियर कैसा होना चाहिए। सबसे पहले इसका रंग और इसके अंदर के रखने वाली सामग्री को समझते हैं। Tijori का जो कलर होना चाहिए, ये हमेशा Tijori पृथ्वी तत्व को बिलोंग करती है और ग्रहों को हम देखें तो यह जुपिटर को रिप्रेजेंट करती है, यानी गुरु ग्रह, पैसा धन दौलत गुरु ग्रह के हैं। तो इसमें पीला रंग पुतना चाहिए। अंतरंग में भी इंटरनल जो कलर हो वह भी पीला हो। अब धन की हमें बरकत बहुत बढ़िया चाहिए, इसके लिए दोस्तों एक बात ध्यान रखने की होगी, Tijori किस दिन किस मुहूर्त में आई है, किस मुहूर्त में आपने बुक की, किस मुहूर्त में आपने घर में प्रवेश की और किस मुहूर्त में आपने स्थापित करके और vastu पूजन करके और उसमें स्वास्तिक मढ़ करके उसे प्रारंभ किया है। इनके हमेशा अति श्रेष्ठ मुहूर्तों का चयन होना चाहिए। अब इसके साथ साथ आपको धन की बरकत यदि आप चाहते हैं तो आपकी Tijori में एक सगुण में अनामिका उंगली से और केसर से या श्वेत आर्क की जड़ को हरिद्रा में हल्दी में घिस करके एक स्वास्तिक सगुण में यानी सांस को रोक करके अंकित कर देना चाहिए। इसके अंदर यदि आप बहुत ज़्यादा वृद्धि चाहते हैं तो श्वेत आर्क की जड़ को विधि विधान पूर्वक जो लाई गई हो उसे अपने Tijori में स्थापित कर देना चाहिए। इसके साथ साथ यदि आप हल्दी, सुपारी और सफ़ेद सरसों रख देते हैं तो पूछिए मत क्या होगा, धन की खूब वृद्धि होगी। और धन तीन पीढ़ियों तक जाने के लिए आप इनके तीनों तरफ क्या लगा देंगे, दर्पण। दर्पण अष्ट मंगल में एक मंगल है। कई लोग इसका विरोध करते हैं, लेकिन कभी हमेशा दर्पण मंगल ही होता है। छोटे-छोटे से दर्पण लगाना है, मात्र तीन इंची के या उनमें डेढ़ इंची के दर्पण छोटे-छोटे तीनों दीवारों पर आप लगा दीजिए। इससे भी कहीं हम बड़ी बात बताने जा रहे हैं, जिस जगह पर Tijori स्थापित हो उस में कभी भी उस Tijori के आसपास जूता चप्पल नहीं रखना चाहिए, झाड़ू पोता नहीं रखना चाहिए। Tijori जहां रखी है वहां पर वर्ष में धनतेरस से लेकर दीपावली तक उस कक्ष में एक दीप अवश्य जलना चाहिए। फिर देखिए कि क्या कमाल होगा आपकी Tijori का, धन की खूब बरकत होगी और आप होंगे मालामाल। इसी के साथ हम लेते हैं विदा।